25 सितंबर से 30 सितंबर तक का समय सिंह राशि के लोगों के लिए कैसा होने वाला है। जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। और आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ सितंबर माह के अंतिम छः दिनों के सिंह राशि फल के बारे में। 25 से 30 सितंबर तक का समय सिंह राशि के लोगों के जीवन में किस तरह के बदलाव लेकर आएगा, इन छः दिनों में कौन कौन से योग बनेंगे, ग्रहों की स्थिति क्या होगी, कौन सा ग्रह राशि बदलेगा, क्या नक्षत्र होंगे और ये सभी आपकी दिनचर्या को कैसे प्रभावित करेंगे, तो सारी जानकारी मिलेगी आपको आज की इस वीडियो में। हर एक चीज़ के बारे में, उपाय के बारे में भी, कौन से शुभ दिन रहेंगे, कौन सा शुभ रंग रहेगा, ये सभी चीज़ें आपको पता चलेंगी। तो वीडियो को लास्ट तक देखें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ, क्योंकि यहाँ आपको अपनी राशि से जुड़ी हर एक जानकारी मिलती है समय पर या समय से पहले। तो 25 से 30 सितंबर तक की मैं बात कर रही हूँ और ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है, तो चंद्रमा की स्थिति बेहद मायने रखती है। अब यहाँ चंद्रमा जो है वो मकर राशि से गोचर करेंगे, मकर में जाएंगे, कुंभ में जाएंगे और मीन में जाएंगे। तीन भावों में चंद्रमा की सक्रियता बनी रहेगी, कई योगों का निर्माण होगा। अब जो ये 25 सितंबर का दिन है, ये एकादशी का दिन है। एकादशी तिथि से इस महीने की, इस सप्ताह की शुरुआत हो रही है। पूर्णिमा तिथि इस महीने में सप्ताह में होगी और श्राद्ध पक्ष भी इसी सप्ताह में होने वाले हैं, जो काफ़ी मायने रखते हैं, क्योंकि जो श्राद्ध पक्ष होते हैं उनमें उपाय करना, अपने पितरों के निमित्त तर्पण करना, ये बेहद शुभ होता है। इसके अलावा जो सूर्य हैं उनके नक्षत्र का परिवर्तन होगा। सूर्य हस्त नक्षत्र में प्रवेश करेंगे, जो कि एक शुभ नक्षत्रों की श्रेणी में आता है। योगों की अगर मैं बात करूं तो बेहद अच्छे योग बन रहे हैं। पहले ही दिन सर्वार्थ सिद्धि योग है, दूसरे दिन सर्वार्थ सिद्धि और त्रिपुष्कर योग बना है, चार चार दुर्लभ संयोग बने हुए हैं, तो उनका भी प्रभाव आपको देखने को मिलेगा। गजकेसरी योग भी रहेगा, उसका प्रभाव भी आपको देखने को मिलेगा। और आपकी राशि के स्वामी सूर्यदेव, जो कि आपके द्वितीय भाव में विराजमान हैं मंगल के साथ, तो ये कैसे आपको प्रभावित करने वाले हैं, चलिए जानते हैं विस्तार से। यहाँ जो शुरुआत है 25 सितंबर की मैं बात करूंगी, एकादशी तिथि से इस सप्ताह की शुरुआत हो रही है। तो आपको एक तो सपोर्ट मिलेगा भगवान विष्णु का और साथ में सपोर्ट मिलेगा गुरु बृहस्पति का। उनके आपके भाग्य भाव में होने से आपको भाग्य का सपोर्ट मिलेगा, अपने कामों को आप अच्छे तरीके से कर पाएंगे। और साथ ही जो शुरुआती दो दिन होंगे उसमें आप अपने हर एक जो आपके लाभ पहुंचाने वाले पहलू हैं ना, उनको मजबूत करने में लगेंगे।
कुछ ऐसे क्षेत्रों में आप लगे रह सकते हैं जहां से आपको दिखाई दे रहा है कि वहां से आपको अच्छे लाभ की प्राप्ति हो सकती है। इस दौरान आपको जो विक्रय व उत्पादन के क्षेत्र हैं उनमें से अच्छा लाभ मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। आप अपने कामों को और अच्छी तरह से करने में सक्षम होंगे। प्रेम संबंध भी अच्छे हैं। आपका साथी आपको कुछ भेंट स्वरूप दे सकता है, यानी कोई गिफ्ट आपको दे सकता है जो आपको काफ़ी अच्छा लगने वाला है। जो स्टूडेंट हैं उनके लिए अच्छा है, जो तकनीकी क्षेत्र से जुड़े हैं उनके लिए प्रगति की राह बनती हुई दिखाई दे रही है। इस सप्ताह के जो दो दिन होंगे ना, वो आपको बाहर के कोई यात्रा करा सकते हैं, आप कोई यात्रा कर सकते हैं और ये कामकाज के सिलसिले में भी यात्रा हो सकती है। इसके अलावा जिनका खुद का व्यवसाय है और वो कुछ अपने कुशल श्रमिकों की ज़रूरत है तो उनको भी उन श्रमिकों की जो ज़रूरत है वो आपकी पूरी हो जाएगी। आप अपना मूड बदलने के लिए किसी सामाजिक आयोजन में भी शिरकत कर सकते हैं, जहां आपको समाज के कई बड़े लोगों से मुलाकात करने का मौका मिल सकता है, उनके अनुभव से कुछ सीखने का मौका मिल सकता है। इससे आपको जीवन में कई सही निर्णय लेने में भी मदद मिलने वाली है। ये सप्ताह आपके लिए भाग्य का साथ भी लेकर आया है, जिससे सामान्य से कई गुना ज़्यादा पैसे कमाते हुए आप दिखेंगे। भाग्य बहुत सपोर्ट करने वाला है। ये गुरु और राहु दोनों ही बहुत अच्छे रिजल्ट आपको देंगे। आप पैसों को सही महत्व दे पाएंगे। माँ लक्ष्मी आपके ऊपर मेहरबान रहने वाली हैं इस पूरे सप्ताह में। और जब आपके पास पैसा आता है, जब आप उसके महत्व को समझते हैं, तो आप उसे अपने हाथों से फिसलने नहीं देते, आप उसको रोकते हैं अपने हाथों से। रिश्तेदारों के साथ कुछ समय बिताने का मौका मिलेगा। आपका जो व्यवहार है अपने घर वालों के प्रति भी अच्छा रहेगा और आपके माता-पिता आपको देखकर बहुत प्रसन्न होने वाले हैं। इससे आपको भी अपनी प्रसन्नता की अनुभूति होगी। और गुरु बृहस्पति की मैं पहली बात कर चुकी हूँ, नौवें भाव में है जो चंद्र राशि पर दृष्टि डालेंगे तो यहाँ क्या होगा कि आपके ऑफिस में, आपके जो भी आपका ऑफिस है, दफ्तर है, वहाँ क्या है कि अक्सर क्या होता है, बहस हो जाती है किसी भी मामले में या किसी से आपकी कम बनती है, तो उनसे अच्छी बातचीत होने का योग बना हुआ है। ये बहुत अच्छा योग है आपके लिए। और इसके साथ ही कोई नया महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट की जिम्मेदारी आपको दी जा सकती है जो आपको खुश करने वाली होगी। बुध क्या है, पहले भाव में स्थित हैं, जिसके कारण जो प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी बच्चे कर रहे हैं, स्टूडेंट हैं, उनको विशेष रूप से लाभ के योग बन रहे हैं। या उच्च शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं तो उनके लिए भी ये जो बुध का गोचर है बहुत अच्छा सिद्ध होने वाला है, क्योंकि आपके अंदर एक तो प्रतिस्पर्धी भावना बढ़ती हुई दिखाई देगी। और देखिए, जिन भी बच्चों के ऊपर प्रतिस्पर्धी भावना बढ़ी होगी वो अपने जीवन में ज़रूर कामयाब होंगे, क्योंकि उनके अंदर है आगे निकलने की इच्छा, कुछ अच्छा करने की, कुछ नया करने की। तो उनके लिए ये समय जो है काफ़ी अच्छा रहने वाला है, काफ़ी उत्तम रिजल्ट देने वाला मैं उनके लिए कह सकती हूँ। भाग्योदय के टिप्स में मैं आपको बताऊंगी। यहाँ देखिए, जो यहाँ आप सुख जो है वो आपको प्राप्त तो होगा ही होगा। साथ में कुछ गलत फहमियाँ अगर थी तो वो गलत फहमियाँ भी आपके लिए दूर होती हुई दिखाई दे रही हैं। अपने मित्रों से, अपने परिजनों से किसी तरह के विचार विमर्श भी आप कर सकते हैं। कुछ समस्याएं थीं तो संतोषजनक समाधान भी उनका निकलेगा। और हाँ, यहाँ भी शुभ समाचारों की प्राप्ति होती दिख रही है, मौज मस्ती भी रहेगी, तो काफ़ी चीज़ें अच्छी रहेंगी। और देखिए, धर्म कर्म में भी आस्था रहेगी, धर्म कर्म में भी आस्था रहेगी। तो 30 सितंबर जो अंतिम दिन है उसमें आपको रात के समय काफ़ी अच्छी चीज़ें आपको दिखाई देंगी, कुछ सुनने को भी मिलेंगी काफ़ी अच्छी चीज़ें, और आपने जो परिश्रम किया है उसके अनुसार ही आपको अच्छे रिजल्ट भी मिलेंगे। अब पूर्णिमा तिथि होगी, माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद आपके ऊपर बनाए हुआ है, तो पूर्णिमा तिथि के दिन माँ लक्ष्मी की आराधना ज़रूर करें। और पितृपक्ष जो कि 29 सितंबर से शुरू हो रहे हैं, अपने पितरों के निमित्त तर्पण करें, कुछ दान पुण्य का कार्य इस पितृपक्ष में आप ज़रूर करें। अब मैं बताती हूँ कि भाग्य उदय करने के लिए आप क्या कर सकते हैं। तो देखिए, भगवान सूर्यदेव की पूजा अर्चना करें। अगर आपके आसपास मंदिर है, आप मंदिर जा सकते हैं, तो वहाँ लाल रंग की चीज़ों का दान करके आएँ, जो आपके लिए अच्छा रहेगा। अगर कहीं भी बहसबाजी होती है तो वहाँ पहली बात तो आप कोशिश करें कि ना जाए, लेकिन अगर जाना भी है तो अपनी वाणी पर आपको संयम रखना होगा, क्योंकि वजह आप बन सकते हैं अपने जो अपने खुद के व्यक्तित्व पर कुछ नेगेटिव कमेंट के लिए। तो ऐसी जगह पर आपको थोड़ा सा ध्यान रखते हुए ज़रूर चलना होगा, तभी अच्छा रहेगा। अब यहाँ जो शुभ, देखिए शुभ जो लकी अंक मैं अगर आपको बताना चाहूँ तो लकी अंक आपके लिए रहेंगे तेरह, सत्ताईस, उनतीस। ये आपके लिए बहुत लकी होने वाले हैं अगर आप इनका उपयोग करते हैं। और साथ ही सिंह राशि के जातक एक और उपाय कर सकते हैं कि आप बंदरों को केला ज़रूर खिला सकते हैं। बाकी सूर्यदेव की उपासना तो करनी करनी है, वो आपके लिए अच्छी है। चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।